अरब दुनिया में हर एक इंडियन काम कर रहा होगा और हर एक इंडियन का शौक़ है जो बाहर देश में हम भी काम करने के लिए जाएं। जैसे कि बहुत सारे पढ़े लिखे भाई हैं, वो बड़े-बड़े जॉब्स पे जाते हैं, अच्छी सैलरी होती है। लेकिन जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं उनको या तो ड्राइवर के काम में जाना पड़ता है या लेबर के काम में जाना पड़ता है, हेल्पर के काम में जाना पड़ता है, या झाड़ू पोछा करने के लिए जाना पड़ता पड़ता है, होटल में पोछा मारने के लिए जाना पड़ता है। मतलब जितने भी छोटे मोटे काम हैं इन सब में जो कौन लोग जाते हैं, जो पढ़े लिखे, कम पढ़े लिखे लोग होते हैं। कई लोगों का टैलेंट ऐसा होता है जो कम पढ़े लिखे लोग होने, कम पढ़े लिखे होने के बाद भी आप बाहर देश में काम करते रहते हो करते रहते हो, ऑटोमेटिकली आप जब आपका प्रोग्रेस देखा जाता है तो कंपनी वाले या कफील आपका काम आगे बढ़ा देते हैं और आपको बड़ी पोस्ट पे जॉब दे देते हैं। लेकिन हमेशा धोखाधड़ी देखा गया है। ऐसा एक मामला सामने आया है जो कि सऊदी गया भाई इंडिया से, जो कि ड्राइवर की जॉब पर गया था। और मैं वार्निंग देना चाहूँगा, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा। एक एक बात जो मैं बताऊंगा, शायद नेक्स्ट नंबर आपका हो या आपका नंबर लग चुका होगा और आपको पता भी नहीं है। ड्राइवर के काम में गए इंडिया से, जो एजेंट ने बताया, और इनको सऊदी में काम कौन सा मिला, ऊँट और बकरी चराने का। तो ऊँट और बकरी चराने का काम कहाँ दिया जाता है? रेगिस्तान में, वीरान में, खाली जगह, खाली जगह में ऊँट, ऊँट के जगह चारों तरफ एक घेराबंदी कर दिया जाएगा। जैसा कि आप ये फ़ोटो में देख रहे हैं, इस तरीके से अपना अकेले रहो, लिमिटेड खाना रहेगा, जैसा है सो कुछ है। कफील अगर अच्छा रहा तो सिम विम भी दे देगा ला करके, महीना में एक दिन आपसे फैमिली से बात करा देगा, बस यही चलता रहेगा इनका। बाकी आपकी ज़िंदगी आपके हवाले, कैसे रहना नहीं रहना आप देखोगे। तो बहुत सारे भाइयों का हमारा, जो मैं मैं ये बोलना चाहता हूँ, बहुत सारे भाइयों का हमारा सोच रहता है कि बाहर देश में पैसा कमाना एकदम आसान है। नहीं मेरे भाई, इतना आसान नहीं है। सबसे पहली बात तो नसीब आपका तब चमकेगा जब आप इंडिया से अरब आओगे, और आपका नसीब अगर अच्छा हुआ तो अच्छा जॉब मिल जाएगा, अच्छा कंपनी मिल जाएगा, अच्छा कफील मिल जाएगा। और नसीब अगर आपका ख़राब हुआ ना तो पहले दिन से नसीब ख़राब रहेगा, आगे तक ख़राब रहेगा अगर आप अरब दुनिया में आते हो। तो मैं आपके साथ में न्यूज़ शेयर करना चाहूँगा। कोई भी इंडियन पहली बार सऊदी जा रहा है तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, आगे मैं और भी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, अभी ये वीडियो बड़ी होने वाली है। ऊँट चराने सऊदी अरब गया भारतीय, वापस लौटा घर, न्यूज़ देख सकते हैं। ऊँट चराने अरब गया भारतीय प्रवासी, वापस घर लौटा। सऊदी अरब में ड्राइवर की नौकरी करने गया, गांव का आदमी है, जंगल लाला छपरा का आदमी है, आज़म अंसारी को वहां ऊँट चराने का काम करना पड़ा। वह काफ़ी दिनों से सऊदी में फंसा हुआ था, उसके पास कोई भी वापसी के आसार नहीं दिख रहे थे। जानकारी मिलने के बाद प्रवासी भारतीय मतलब इंडियन एम्बेसी ने उनको घर वापस करवा दिया। तीन महीने के बाद उनकी घर वापसी हुई। तीन महीने तक उनकी क्या हालत हुई होगी।
कहा जा रहा है आजम भाई जो है ड्राइवर की नौकरी पे गए थे, छपरा के हैं निवासी जफरुद्दीन अंसारी का बेटा आजम अंसारी नौकरी की तलाश में करीब तीन महीने पहले सऊदी अरब गया था। आजम को ड्राइवर की नौकरी देने की बात कही गई, पर वहां जाने के बाद काम नहीं मिला। वहां आजम को ऊँट चराने का काम दिया गया। इतना ही नहीं, ऊँट चराने के दौरान आजम के साथ उनके साथ गलत व्यवहार भी हुआ। ना तो खाना मिला टाइम पे, ना सैलरी मिला टाइम पे, उल्टा पूरे दिन काम कराया जाता था। इस जानकारी के बाद परिवार वालों ने आस पड़ोस वाले से पुलिस से मदद ली, इंडियन एम्बेसी से मदद ली, किसी न किसी जानकारी के तहत उनसे बातचीत करी, कैसे भी कर करके लगभग उनको तीन महीने के बाद घर वापसी करा लिया गया है। अब ये जो मैं न्यूज़ आपको बता रहा हूँ, ये एक न्यूज़ मत समझिए, ये एक स्टोरी मत समझिए, ये एक कहानी मत समझिए, ये अपने ऊपर आप लेकर आइए। अगर आप पहली बार सऊदी जा रहे हैं, काम करवा रहे हैं, किसी भी इलीगली इधर उधर वाले लल्ले पुंजे घटिया एजेंट से काम करवा रहे हो, एजेंट की तो ऐसी की तैसी करो साले। ये लोग ना बड़ा पैसा खाते हैं, ये लोग अपने आप को पता नहीं क्या समझते हैं। हम सोचते हैं हम काम करवाएंगे तो ये आदमी जाएगा, वरना ये कभी नहीं जाएगा। ऐसा नहीं है। मैं हमेशा कहता हूँ दिल्ली मुंबई बाहर निकलो, बड़ी बड़ी ऑफिस है, थोड़ा सा चक्कर लगेगा, टाइम लगेगा, सैलरी अच्छी मिलेगी, काम अच्छा मिलेगा, कंपनी अच्छा मिलेगा। लेकिन आप लोग घर बैठे बैठे ये इन सब ट्रैप में पता कौन फंसता है, जो मोहल्ले शहर शहर का आदमी, मोहल्ले का आदमी कभी नहीं फंसेगा, लेकिन जो गांव का आदमी होगा ना, वो ज़्यादातर गांव के लोग फंसते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं मैं कहाँ जाऊंगा घर से बाहर, मैं कहाँ जाऊंगा घर से बाहर काम करने के लिए, ढूंढने के लिए, मैं घर में बैठे बैठे काम हो जाए। तभी आपसे जो दस हज़ार का सामान का काम होता है, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार का जो वीज़ा का काम होता है ना, वो आपसे डेढ़ लाख पौने दो लाख रुपये ले लेता है और इसके बाद आपकी ये हालत करता है। तो अवेयर मैं कर रहा हूँ, अगर आप पहली बार सऊदी जा रहे हो तो लिख के ले लो मेरे भाई, काम करवाना आसान है, काम करना आसान नहीं है। जो काम में आपको भेज रहा है वो आपको बताएगा नहीं, छुपाएगा, क्योंकि इनको करना है टाइम पूरा, आपको किसी तरह से भेजना है और इनको गड्डी चाहिए। चालीस हज़ार पचास हज़ार एक आदमी का बच रहा है तो आपको क्या लेना देना। ये अपने भाई के साथ भी वैसा ही करेंगे, अपनी बहन के साथ भी वैसा ही करेंगे एजेंट लोग। कभी भी एजेंट अपने बाप के भी नहीं होते, जैसे सऊदी अपने बाप के नहीं होते। मेरी वीडियो एजेंट तक पहुंचाऊं ताकि वो मुझे गाली दे, ताकि मैं भी देखूं ज़रा कौन इतना उड़ रहा हवा में। ऐसे ऐसे लोगों का हाई लोग हो यार, जो जिस काम में भेजते हो ना वो काम दिया करो, वो सैलरी दिया करो, टाइम से सैलरी दिया करो। इंडिया में लोग इंतज़ार करते रहते, मेरा बेटा गया है सैलरी नहीं मिला है टाइम से, फिर टाइम से पैसा आएगा, बैंक से पैसा आएगा तो मैं कर्जा वाले को दूंगा। घर में पैसा रखा हुआ नहीं रहता आदमी के, जेवर लगा करके, गाड़ी बेच करके, खेत बेच करके तब बंदा सऊदी जाता है, या बेटी का शादी करता है या पढ़ाई करता है। गरीब तबका का आदमी एकदम से घर से मोटा पैसा नहीं निकाले एक डेढ़ लाख रुपए। अगर एक डेढ़ लाख रुपये हो तो बंदा यहीं अपना बिजनेस नहीं कर लेगा। कोई समझने वाला है इस बात को? मैं आपको इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि आपको भी इस तरीके से गुस्सा आए जैसे मैं बोल रहा हूँ, आप भी समझो इस बात को। और आगे भी आए, जितने भी आपके आस पड़ोस दोस्त जानने वाले हैं ना, उनको ये वीडियो भेजो, उनको भी मेरी बात बताओ। भाई अगर आप काम करवा रहे हो ना, पचास बार सोच समझ लेना, आकर के यहाँ पर रोने मत लग जाना, रोने मत लग जाना। मालूम पड़ा आपको जो एजेंट भेज रहा है जिस काम में वो काम कोई और हो तो फिर बाद में प्रॉब्लम हो जाएगी, तो मुझे मत याद करना, मैं मेरे को मत बोलना कि मैंने आपका काम करवाया ऐसे वैसे। अगर कोई हिंट भी देता है आपका रिश्तेदार कि हाँ काम करवा के आ जाओ, तो पता कर लो कहाँ का वीज़ा कैसा है क्या है नहीं है। रिश्तेदार कभी भी गलत नहीं करता, गलत सिर्फ और सिर्फ इंडिया से पहुँचने के बाद जब सऊदी आते हो तो कफील तब मालूम पड़ता है उसकी असलियत क्या होती नहीं होती है।
मेरे ना भरा हुआ था पूरा ये वीडियो के लिए, बहुत तकलीफ़ था, क्योंकि हमेशा मैंने देखा है, मैंने जब पहली बार सऊदी अरब जाने के लिए सोचा था ना, मुझे कहा था सऊदी जा रहे हो जाओ ऊँट चराओगे, सऊदी जा रहे हो जाओ मैडम तुम्हारे साथ गलत काम करेगी, ये करेगी वो करेगी, सुनने में आ रहा था, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। हालांकि मेरे कफील ने मेरे पास ज़्यादती की थी पहली बार सऊदी में, बट मैंने कंट्रोल कर लिया। तीन महीने तक झेला, चौथे महीने तक अपनी ज़िंदगी आज़ाद ज़िंदगी करवाना था कर रहा था मैं घर भेज, बात खत्म। इकामा बनने के बाद उसके बाप कभी नहीं कुछ होने वाला। टेंशन फ्री रहो, मज़े करो। वीडियो शेयर करना, सब्सक्राइब करना। अगर मैं एक भी बात मेरी गलत लगी तो comment करना, और अच्छी लगी तो भी comment करना। और प्यार देना हो तो वीडियो शेयर करके दिखाओ, comment करके दिखाओ, लाइक करके दिखाओ, सब्सक्राइब बढ़ा के दिखाओ, फेसबुक फॉलो करके दिखाओ। तो हम याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो। मिलते हैं न्यूज़ की वीडियो में शाम को।